साथियों, हम वो लोग हैं जो भारत की माटी का ये चंदन माथे पर लगा कर गर्व से भर जाते हैं। फौलाद से भरी हुई बुंदेलखंड की मिट्टी में भी हमें यही प्रेरणा, यही शिक्षा, यही सामर्थ्य का संदेश मिलता है। लेकिन Congress ने ना इस मिट्टी की ताकत समझी और ना ही देश की आन बान शान बढ़ाने का काम किया। गुलामी की मानसिकता से भरी हुई Congress को न कभी देश का विकास समझ आया और न ही देश की विरासत से उसे कोई लेना देना रहा। हमारा ये Chhatarpur का खुरचन, यहां का जटाशंकर मंदिर, ये हमारा Bhimkund, ये Pandav Fall, राने फॉल, ये सब कुछ पहले भी था। क्या मोदी आने के बाद आया क्या? लेकिन Congress को कभी ये विरासत नजर नहीं आई। Congress ने कभी Rani Durgavati के बलिदान पर गर्व नहीं किया। Congress की सरकार के लिए तो पूरा देश Delhi से शुरू होता था और Delhi में खत्म हो जाता था। योजनाएं घोषित होती थी तो Delhi में एक कमरे में, विदेशी नेता आते थे तो Delhi की बड़े कार्यक्रम होते थे Delhi में। और Congress के नेता अपने विदेशी दोस्तों को अगर कभी Delhi से बाहर ले जाते थे तो क्या दिखाते थे? याद करना, ये मीडिया वाले तो पुराना तुरंत निकाल करके रख देंगे। ये Congress के नेता अपने विदेशी दोस्तों को भारत की गरीबी दिखाने के लिए ले जाते थे। सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए Congress के नेताओं के लिए गरीब एक टूरिज्म बन गया था। गरीब का उपहास हो, गरीब की मजाक उड़ाना, यही उनका कारनामा हो गया था।